Hello friends, welcome back again. दोस्तों, transitions एक वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। दोस्तों, एज ए कंटेंट क्रिएटर हम लोग का मोटिव यही आना चाहिए कि कंटेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाए ताकि व्यूअर्स वीडियोस को कंप्लीट देखें एंड उसको लाइक करें। जब भी मैं transitions के बारे में बात करता हूं तो transitions आपके सॉफ्टवेयर के साथ भी बहुत सारे आते हैं, इनबिल्ट transitions, लेकिन उन transitions को यूज करके आप ज़्यादातर केस में seamless transitions अचीव नहीं कर पाओगे। इसीलिए seamless transitions के लिए आपको शूट करते समय ही आपके शॉट्स को इस तरह से लेना होगा कि पोस्ट प्रोडक्शन में आप सिंपली उसको एडिट करके एक सीमलेस ट्रांजिशन में कन्वर्ट कर पाओगे। अभी जो तीन transitions मैंने दिखाए हैं उनको मैंने इसी तरह से क्रिएट किया है एंड पोस्ट प्रोडक्शन में जब मैंने उसको एडिट किया तो सिंपली एग्जैक्ट प्लेस में उसको कट करके मैंने दो क्लिप को एक साथ जोड़ा है एंड उसको एक सीमलेस ट्रांजिशन में कन्वर्ट कर दिया है। तो इसीलिए आप भी अपने creativity को यूज करके अलग अलग तरह के transitions क्रिएट कर सकते हो। इसके लिए बेस्ट वे क्या है, जब भी आप किसी एक टॉपिक के ऊपर या फिर किसी एक जगह के ऊपर व्लॉगिंग करोगे या फिर कोई वीडियो आप शूट करोगे तो सबसे पहले आप एक जगह में, चाहे वो एक पेपर हो या फिर अपने mobile में ही हो, सारे शॉट्स, प्रोबेबल शॉट्स जो आप ले सकते हो उसको आप नोट कर लें या फिर आप mobile में ही उसको रख सकते हैं। ओके, इससे क्या होगा, जब आप एक्चुअल प्लेस में पहुंचेंगे शूट करने के लिए तो उस नोट का रेफरेंस लेके आप सारे शॉट्स को कैप्चर कर सकते हो। अदरवाइज ज़्यादातर केस में क्या होता है कि आपके दिमाग में बहुत सारे आइडियाज शूट लेने के लिए शायद आ रहे होंगे, लेकिन एक्चुअल प्लेस में जब आप पहुंचोगे तो आप उनको स्किप कर बैठोगे या फिर उन शॉट्स को आप कैप्चर नहीं कर पाओगे। दोस्तों, in camera transitions के ऊपर मैंने और वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ, आप उसको क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन ये जितने भी transitions मैं इन वीडियो के द्वारा आपको बता रहा हूँ वो सारे इंडिकेटिव हैं। आप अपने creativity को यूज करके इन transitions को नेक्स्ट लेवल तक लेके जा सकते हो या फिर सही जगह में इन ट्रांजिशन को यूज कर सकते हो। तो चलिए, इन ट्रांजिशन को मैंने किस तरह से क्रिएट किया वो आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं transitions को दिखाऊंगा एंड उसके बाद मैंने किस तरह से शूट किया है वो वन बाय वन मैं दिखाते चलूंगा।
तो आशा करता हूँ कि ये transitions आपको अच्छी लगी होगी। सबसे पहला जो ट्रांजिशन है वो है फास्ट जूम ट्रांजिशन। तो इस तरह का transitions आप सपोज मार्केट में या फिर मंदिर में किसी एक जगह में सपोज आप किसी चीज़ को जूम करके दिखाना चाहते हो तो ऐसे जगह में आप उसको यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको दूर से एक शॉट लेना होगा एंड उसके बाद पास जाके एक शॉट लेना होगा। बाद में पोस्ट प्रोडक्शन में आप दोनों शॉट को जब एक साथ इस तरह से जोड़ दोगे तो ये फास्ट जूम का ट्रांजिशन आपको मिल जाएगा। दूसरा ट्रांजिशन है जूम इन एंड आउट। यहाँ पे मैंने एक ग्लास का यूज किया है। फर्स्ट शॉट को लेने के बाद मैंने ग्लास के अंदर खत्म किया है एंड दूसरे शॉट को मैंने ग्लास के अंदर से स्टार्ट करके फिर लिया है। तो पोस्ट प्रोडक्शन में जब आप दोनों क्लिप को जोड़ दोगे तो इस तरह का transitions क्रिएट होता है। आप अपना क्रिएटिविटी लेवल इसमें यूज कर सकते हो, आप अलग अलग चीज़ों का यूज कर सकते हो। हो सकता है कि आप जहाँ पे शूट करो वहाँ पे आपको बॉक्स मिल जाए या फिर एक डस्टबिन ही है जहाँ पे आप शॉट को खत्म कर सकते हो एंड दूसरे जगह में फिर एक डस्टबिन से आप स्टार्ट करके उस शॉट को ले सकते हो। थर्ड ट्रांजिशन है frame blocking ट्रांजिशन। ये एक बहुत ही पॉपुलर एंड इंटरेस्टिंग ट्रांजिशन है। इस ट्रांजिशन को करने के लिए आपके कैमरे का जो फ्रेम है उसको आपको ब्लॉक करना होगा। यहाँ पे मैंने एक कार्डबोर्ड का यूज़ किया है। आप किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो, चाहे वो एक वॉल हो या फिर कोई पेपर हो या कोई भी चीज़ का आप यूज़ करके अपने कैमरे का जो फ्रेम है उसको ब्लॉक कर सकते हो। मतलब फर्स्ट शॉट को आपको लेने के बाद उसको इस एक वॉल में या फिर कोई दूसरी जगह में आप उसको ब्लॉक कर सकते हो एंड दूसरे शॉट को आप फिर एक वॉल से या फिर दूसरी जगह से स्टार्ट करके फिर ले सकते हो। पोस्ट प्रोडक्शन में जब आप दोनों शॉट को एक साथ जोड़ दोगे तो इस तरह का ट्रांजिशन क्रिएट होता है। तो आशा करता हूं कि ये transitions आप लोगों को अच्छी लगी होगी और इसके मदद से आपको एक आइडिया मिला है कि किस तरह से आप अपने क्रिएटिविटी का यूज करके अलग अलग तरह का transitions क्रिएट कर सकते हो। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड कमेंट बॉक्स में बताइए कि किस तरह का वीडियो आप लोगों को पसंद है या फिर आप लोग चाहते हो कि मैं बनाऊं। मैं उसके ऊपर वीडियो लाने की पूरी कोशिश करूंगा। आज के लिए बस इतना ही और मैं मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ मेरे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए stay safe and bye bye.